हेलो स्टूडेंट्स, मैं जीएस धिंगरा चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आज का अपना टॉपिक है subject verb agreement. इंग्लिश का एक नियम होता है कि जो verb है वो सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग आती है, यानी सब्जेक्ट के वचन के अकॉर्डिंग अपने verb को रखते हैं। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो verb भी सिंगुलर आती है, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो verb भी प्लूरल आती है। प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल verb आती है और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर verb आती है। इसी टॉपिक पर आज अपने चर्चा करेंगे। अगर आप वीडियो पूरा आखिर तक देखेंगे तो ये टॉपिक बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। आपको ये पता होना चाहिए कि सिंगुलर verb कौन सी होती हैं और प्लूरल verb कौन सी होती हैं। प्रेजेंट टेंस में जिन सिंगुलर वर्ब्स का प्रयोग करते हैं वो होती हैं इज या हैज या डज। सिंपल प्रेजेंट टेंस में भी यूज करते हैं और प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस में भी यूज करते हैं। हैज का प्रयोग अपने सिंपल प्रेजेंट में भी यूज करते हैं, हैज को प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी यूज करते हैं। डज का प्रयोग मेन verb के रूप में सिंपल प्रेजेंट टेंस में यूज करते हैं और डज का हेल्पिंग verb के रूप में भी सिंपल प्रेजेंट टेंस में यूज करते हैं। प्रेजेंट टेंस में एम का प्रयोग अपने आई के साथ करते हैं, आर का प्रयोग अपने किसी भी प्लूरल नाउन या प्रोनाउन के साथ में करते हैं, या तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में या फिर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में। हैव का प्रयोग सिंपल प्रेजेंट टेंस में प्लूरल नाउन या प्रोनाउन के साथ में करते हैं या फिर अपने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी हैव का प्रयोग करते हैं। डू का प्रयोग अपने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में या सिंपल प्रेजेंट टेंस में करते हैं प्लूरल नाउन या प्रोनाउन के साथ में अगर वो सब्जेक्ट के रूप में आते हैं। पास्ट में अपने जिन वर्ब्स या हेल्पिंग वर्ब्स का यूज करते हैं वो होती हैं वॉज, did और हैड। वॉज का प्रयोग अपने सिंपल पास्ट टेंस में किसी भी सिंगुलर सब्जेक्ट यानी कि नाउन या प्रोनाउन के साथ में करते हैं। डिड का प्रयोग सिंपल पास्ट टेंस में हेल्पिंग verb के रूप में करते हैं और हैड का प्रयोग भी अपने हेल्पिंग verb के रूप में करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस में। पास्ट टेंस में अपने वर का प्रयोग भी करते हैं, लेकिन वर का प्रयोग अपने प्लूरल सब्जेक्ट के साथ अपने पास्ट टेंस में वर का प्रयोग करते हैं, चाहे वो नाउन हो या प्रोनाउन, उसके साथ अपने वर का प्रयोग करेंगे। सिंपल पास्ट टेंस में प्लूरल नाउन या प्रोनाउन के साथ अपने वर का प्रयोग करते हैं। सिंपल पास्ट टेंस में अपने डिड का प्रयोग करते हैं, चाहे सब्जेक्ट प्लूरल हो या सिंगुलर हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हेल्पिंग verb के रूप में डिड का प्रयोग किया जाता है। और पास्ट परफेक्ट टेंस में अपने थर्ड फॉर्म से पहले हैड का प्रयोग करते हैं, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल। बस पास्ट में वॉज वर का अपने को ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होता है यानी नाउन या प्रोनाउन सिंगुलर होती है सब्जेक्ट के रूप में तो अपने वॉज का प्रयोग करते हैं और प्लूरल होने पर वर का प्रयोग करते हैं। फ्यूचर टेंस में आई वी के साथ अपने शैल का प्रयोग करते हैं और बाकी कोई भी सब्जेक्ट होता है उसके साथ अपने विल का प्रयोग करते हैं। Subject verb agreement संबंधी कुछ नियम है, उनमें से पहला नियम यह है, जब कोई दो सिंगुलर नाउन्स या प्रोनाउंस एंड से जुड़े होते हैं तो verb जो है वो फिर प्लूरल नंबर के अकॉर्डिंग आती है, क्योंकि दो चीजें मिलकर के प्लूरल हो जाती हैं। इसी बात को अपने ध्यान में रखते हुए इस नियम को समझना है। एग्जाम्पल पहला देखिए आप, Ram and Rahul were going to school. अब यहाँ पर राम और राहुल दो व्यक्ति हो गए, इनको अपने एंड से जोड़ दिया, ये यहाँ पर सब्जेक्ट का काम कर रहे हैं, यानी दो नाउन हैं जिनको एंड से जोड़ा गया है। दो हो जाने के कारण से ये प्लूरल हो गए हैं, इसलिए अपने अगर वोज verb में से अपने यहाँ पर verb फिलअप करनी हो या verb का प्रयोग करना हो तो अपने फिर वर का प्रयोग करेंगे, क्योंकि राम और राहुल दो लोग मिलकर के प्लूरल सब्जेक्ट का काम करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, gold and silver are precious metals. अब यहाँ पर गोल्ड और सिल्वर ये इस वाक्य के सब्जेक्ट के रूप में आए हैं और दोनों के बीच में एंड है, दोनों नाउन जो है एंड से जुड़ी हुई हैं, यहाँ पर सब्जेक्ट का काम कर रही हैं। अगर दो नाउन एंड से जुड़ी हों और वो सब्जेक्ट का काम करे तो अपने फिर प्लूरल verb का प्रयोग उनके साथ में करते हैं। अगर अपने को इस वाक्य में is are या एम में से फिलअप करना हो या is R M में से किसी verb का प्रयोग करना हो या हेल्पिंग verb का प्रयोग करना हो तब अपने यहाँ पर आर का प्रयोग करेंगे। तीसरा एग्जाम्पल है fire and water are essential. अब यहाँ पर फायर और वाटर दो चीजें हैं, दो नाउन हैं, इनको अपने एंड से जोड़ा है और एंड से जुड़ने के कारण ये प्लूरल हो गई हैं, यानी इन्होंने प्लूरल सब्जेक्ट का रूप ले लिया है। और अगर प्लूरल सब्जेक्ट होता है तो अपने उस सेंटेंस में प्लूरल verb का प्रयोग करते हैं। तो अगर अपने इस वाक्य में is R M का प्रयोग करना हो तो is R M में से अपने यहाँ पर आर का प्रयोग करेंगे, क्योंकि सब्जेक्ट के साथ अपने प्लूरल verb का प्रयोग करते हैं। इज का आपको ध्यान ही है, अपने सिंगुलर के साथ प्रयोग करते हैं, एम का प्रयोग अपने आई के साथ करते हैं, इसलिए इस वाक्य में अपने यहाँ पर आर का प्रयोग करेंगे क्योंकि सब्जेक्ट यहाँ पर प्लूरल है। लेकिन एक्सेप्शन हर एक नियम का होता है, इस नियम का भी एक एक्सेप्शन है, अपवाद है। अगर दो नाउन एंड से भी जुड़ी हों लेकिन अगर वो किसी एक विचार को या एक ही व्यक्ति या वस्तु को बताती हैं या एक यूनिट की बात करती हैं तो फिर अपने सिंगुलर verb का प्रयोग करते हैं, चाहे एंड से ही क्यों ना जुड़ी हो। तो इसी नियम के कुछ एग्जाम्पल है। पहला एग्जाम्पल है the horse and carriage was at the door, यानी कि घोड़ा गाड़ी जो थी वो दरवाजे पर थी। अब घोड़ा और जो गाड़ी दोनों मिलकर के एक यूनिट का काम कर रहे हैं, किसी एक वस्तु का काम कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर अपने वर की बजाय वोज का प्रयोग करेंगे। अगर अपने वोज verb में से किसी का प्रयोग करना हो तो अपने फिर वोज का प्रयोग करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, bread and butter is his only food. Bread और बटर जो है उसका एकमात्र भोजन है। अब ब्रेड और बटर दोनों मिलकर भोजन का काम करते हैं, यानी दोनों मिलकर एक भोजन बनते हैं, एक यूनिट बनते हैं। अगर दो नाउन मिलकर के एक यूनिट का काम करे, वो एंड से जुड़ी हो, तब भी अगर वो सब्जेक्ट के रूप में है तो अपने सिंगुलर verb का प्रयोग करेंगे। अगर दूसरे वाक्य में अपने को इज आर एम में से फिलअप करना हो या इज आर एम में से अपने को प्रयोग करना हो तो अपने फिर इज का प्रयोग करेंगे। तीसरा एग्जाम्पल देखिए, my friend and benefactor has come, यानी मेरा मित्र और मेरा हितैषी आ चुका है। अब मित्र भी वही है, बेनिफैक्टर भी वही है, हितैषी भी वही है, यानी दोनों एक ही व्यक्ति हैं, चाहे वो एंड से जुड़े हैं। अगर दो अलग अलग व्यक्ति होते हैं फिर तो अपने प्लूरल verb का प्रयोग करते हैं, लेकिन एंड से जुड़े हुए व्यक्ति अगर दो न होकर के एक हो तो उस वाक्य में अपने सिंगुलर verb का प्रयोग करेंगे। अगर इस सेंटेंस में अपने को हैज में से किसी verb का प्रयोग करना हो तो अपने फिर यहाँ पर हैज का प्रयोग करेंगे। सब्जेक्ट verb संबंधी जो अपना नेक्स्ट नियम है वो ये है कि अगर दो नाउन या प्रोनाउन विद से जुड़े हों, टुगेदर विद से जुड़े हों, अलोंग विद से जुड़े हों या एज वेल एज से जुड़े हों या फिर इसी प्रकार के किसी कनेक्टिव वर्ड से जुड़े, ऐसे वाक्यों में अपने पहले वाली नाउन या प्रोनाउन के अकॉर्डिंग verb का प्रयोग करेंगे। ये ध्यान रहे, नाउन या प्रोनाउन विद से, टुगेदर विद से, अलोंग विद से, एज वेल एज से जुड़े हों तो अपने पहले वाली जो नाउन है या पहले प्रोनाउन है उसके अकॉर्डिंग verb का प्रयोग करेंगे। एग्जाम्पल आप देखिए, the ship with its crew was lost, यानी जहाज है वो अपने कर्मचारियों सहित डूब गया। तो यहाँ पर विद जो है वो सहित का काम कर रहा है। आपको ये याद रखना है कि अगर दो नाउन या प्रोनाउन विद या टुगेदर विद या अलोंग विद या एज वेल एज से जुड़े हों तो अपने verb का प्रयोग पहले वाले प्रोनाउन या पहले वाली नाउन के नंबर के अकॉर्डिंग करना है। तो यहाँ पर शिप है वो है विद से पहले, तो इसके अकॉर्डिंग अपने यहाँ पर वॉज का प्रयोग करेंगे अगर अपने को वॉज verb में से किसी का प्रयोग करना हो। दूसरा एग्जाम्पल है English as well as Hindi is taught here. English के अलावा यहाँ पर हिंदी भी पढ़ाई जाती है, इस वाक्य का मतलब है। तो एज वेल एज से जुड़ा हुआ है, एज वेल एज से पहले इंग्लिश है जो कि सिंगुलर है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसका प्रयोग किया है। हालांकि हिंदी भी सिंगुलर है, यहाँ पर इस वाक्य में आपको ज्यादा पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन अगर ये वाक्य इस प्रकार से होता है English as well as Hindi and Sanskrit is taught here, फिर भी इज ही आता, क्योंकि जो एज वेल एज से पहले नाउन है वो सिंगुलर है और ऐसे वाक्यों में अपने पहले वाली नाउन या प्रोनाउन के अकॉर्डिंग ही verb का प्रयोग करते हैं। अगर इस सेंटेंस में अपने को इज आर एम में से प्रयोग करना है तो अपने इज का प्रयोग करेंगे। तीसरा एग्जाम्पल है Ram along with his friends is going to play, यानी राम अपने मित्रों के साथ में खेलने जा रहा है। तो राम अपने मित्रों सहित खेलने जा रहा है, ये आप इसका अर्थ ले सकते हैं। तो अलोंग विद से पहले जो नाउन आई है वो है राम, और राम यहाँ पर क्या है, सिंगुलर है, तो इसलिए अपने यहाँ पर सिंगुलर verb का प्रयोग करेंगे। Is R M में से अगर अपने को प्रयोग करना हो तो अपने यहाँ पर इज का प्रयोग करेंगे, क्योंकि वाक्य में कोई पास्ट का हिंट नहीं है तो अपने जब तक पास्ट या फ्यूचर का हिंट नहीं होता तो उसको प्रेजेंट ही मान के उसमें verb फिलअप करते हैं। तो ये कुछ रूल्स थे जो subject verb agreement से संबंधित मैंने आपको बताए। उम्मीद है आपको जो रूल्स बताए गए हैं वो अच्छे से समझ में आए होंगे, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मैंने जो बात इस वीडियो में समझाई वो आपको समझ में आई हो, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना ताकि आपके जो मित्रगण हैं उनको भी इस वीडियो का फायदा मिले। और अभी ये subject verb agreement topic का पहला पार्ट था, इसके दो तीन पार्ट बनेंगे, तो नेक्स्ट जो पार्ट आए उनको भी आप जरूर देखना ताकि ये टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाए। Thank you very much.